वेलकम स्टूडेंट्स, आज हम लोग पढ़ने वाले हैं एक मूर्ख चिड़िया की कहानी।
सब्सक्राइब कीजिए सुपर स्टडी क्लासेस चैनल को और बेल आइकन को दबाइए स्टडी से रिलेटेड सभी वीडियोस देखने के लिए।
जैसा कि आप जानते हैं, बंदर स्वभाव से ही मनमौजी होते हैं, वो किसी की बात नहीं मानते, जो मन में आए वही करते हैं। तो आइए इस कहानी में हम मूर्ख बंदर और चिड़िया की बात करते हैं और जानते हैं किस तरह से बंदर ने उसके साथ व्यवहार किया। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा चैप्टर मूर्ख चिड़िया। सर्दी का मौसम था, शाम का समय था। अधिकांश जानवर अपने अपने घरों में जाकर छिप गए थे, क्योंकि जाड़े के मौसम में ठंड लगती है, सभी सवेरे ही अपने घर में जाके छिप गए। ऐसे में बंदरों का एक झुंड जंगल से गुजरा। झुंड मतलब समूह, गिरोह। उन बंदरों को भी बहुत ठंड लग रही थी। वे ठंड से बचने के लिए उपाय सोच रहे थे। उनमें से एक बंदर को एक जुगनू उड़ता दिखाई दिया। उसने तुरंत छलांग लगाकर उसे अपनी हथेली में पकड़ लिया और अपने मित्रों से बोला, मैंने एक अंगारा पकड़ लिया है, इससे आग जलाकर हम तापेंगे ताकि ठंड ना लगे। चलो सूखी पत्तियाँ और लकड़ियाँ इकट्ठा करो। सभी बंदर इस कार्य में जुट गए। निकट ही पेड़ पर बैठी एक चिड़िया बंदरों की इन हरकतों को देख रही थी। वह बोली, अरे क्या तुम लोगों को पता नहीं, तुमने जिसे पकड़ रखा है वह अंगारा नहीं है। बंदरों ने उस तरफ ध्यान नहीं दिया। उन्होंने जुगनू को सूखी पत्तियों के ढेर पर रख दिया और फूंक मारने लगे। चिड़िया फिर बोली, अपनी सांसें बर्बाद मत करो, यह जुगनू है, अंगारा नहीं, इससे आग नहीं जलेगी। एक बंदर बोला, तुम यहाँ से चली जाओ, हमारी चिंता मत करो। परंतु चिड़िया ना मानी और बार बार कहती रही, अरे मूर्खों, जुगनू से आग नहीं जल सकती, यह छोटा सा चमकने वाला एक कीड़ा है। चिड़िया की एक ही बात बार बार सुनने से बंदरों को गुस्सा आ गया। उनमें से एक बंदर पेड़ पर चढ़ गया। उसने चिड़िया को पकड़ लिया और बोला, चिड़िया रानी, हम तुम्हारी बात नहीं मान सकते, क्योंकि हम वही करते हैं जो हमें अच्छा लगता है, हमें कोई भी रोक नहीं सकता। यह कहकर उसने चिड़िया को पूरी ताकत से जमीन पर पटक दिया, अर्थात पूरी ताकत यानी पूरा शक्ति लगाकर उसे जमीन पर फेंक दिया।
ज़मीन पर गिरते ही चिड़िया की गर्दन टूट गई और वह तुरंत मर गई। इसीलिए कहा गया है, दूसरों को बिना मांगे सलाह देना बुद्धिमत्ता नहीं बल्कि मूर्खता है। तो इस तरह से इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि जड़ बुद्धि को उपदेश देना सरल नहीं है। तो इस तरह से हमें भी बिना मांगे कभी भी किसी को सलाह नहीं देनी चाहिए, क्योंकि अगर किसी को ज़रूरत होगी तो वो आपसे खुद सलाह मांगेंगे। अगर बिना मांगे आप सलाह देंगे तो आपका भी वही हाल होगा जो चिड़िया का हाल हुआ। तो उम्मीद है आपको यह कहानी अच्छी लगी होगी और इस कहानी से आपको अच्छी बातें सीखने को मिली। अब आप स्क्रीन पर दिखाए गए प्रश्नों के उत्तर comment करके हमें बताइए और अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी है तो इसे अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें ताकि आगे भी आपको इसी तरह की अच्छी अच्छी कहानियाँ सुनने को मिले। धन्यवाद।